Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे। मैं भी अच्छी हूँ, स्वस्थ हूँ, तंदुरुस्त हूँ। तो मेरा नाम अंजलि है और मेरे चैनल का नाम है KutchiGirlAnjali. तो आप सबका वेलकम करती हूँ। सुबह का टाइम है तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ मेरे लिए हॉट वाटर। तो एक साइड में दूध भी गर्म होने के लिए रख दूंगी। तो बस मेरा गर्म पानी हो चुका है, तो बैठकर पहले आराम से जो मेरा हॉट वाटर है वो मैं पी लूँगी। तो पानी मैंने पी लिया है। तो वो पीने के बाद सीधे आ चुकी हूँ मैं मेरे बेटे के रूम में, जो कल वेफर्स बनाई थी, जो सुखाई थी वो पूरी जो सूख चुकी है और आप देख सकते बिल्कुल भी चिपकी नहीं। इस तरीके से प्लास्टिक के ऊपर आप सुखाएंगे तो बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं। तो बस सारी वेफर्स उसको मैं इकट्ठा कर लूँगी। तो मेरे बेडरूम में जो सुखाई है मैंने वो भी मैं सारी वेफर्स वो भी ले लूँगी। अगर आप लोगों ने कभी ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर इस तरीके से ट्राई करें, बिल्कुल भी एक साल चलती है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। तो बस अगले दिन मैंने इस तरीके से उसको नमक डालकर उबाल लिया था। ज़्यादा नहीं उबालना है वरना गल जाती है। तो बस थोड़ा ही जितना आपका नाखून चला जाए उतनी ही उबाल कर उसको बस आप सीधा धूप में भी सुखा सकते हैं। लेकिन मैं अकेले करती हूँ तो इस तरीके से मैं फैन के नीचे रख देती हूँ और आज धूप दिखा दूंगी।
तो जो मेरे बेटे के रूम में वेफर्स थी वो और जो बेडरूम में सुखाई थी वो सारी वेफर्स को मैं ले जाऊंगी छत पर, मैं सुखा दूंगी धूप में, क्योंकि धूप दिखाना बहुत ही ज़रूरी है वरना वो ख़राब हो जाएगी। तो बस मैं धूप में डाल दूंगी, तीन बजे, तीन या चार बजे मैं उठा लूँगी। तो बस यहाँ पर धूप में अच्छे से सूख जाएगी। तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, ये टेन के जी की वेफर्स है लेकिन सूखने के बाद इतनी ही हो जाती है। तो मैं दूसरी भी अभी बनाने वाली हूँ। तो बस हम चलते हैं नीचे। तो यहाँ पर जो मेरे पेड़ पौधे वो भी थोड़ा सा मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। यह है मोगरा, तो बस थोड़ा सा पत्ते ख़राब हो चुके हैं, उसको भी मुझे काटना है। और यह है अजवाइन का पौधा जिसमें से ओरेगानो बनता है। तो ये प्लास्टिक है, उसको मैं ऐसे फोल्ड कर कर रख दूंगी क्योंकि अभी भी मुझे वेफर्स बनानी है। तो इसको मैं वो वेफर्स बनाने के बाद ही धुल कर रखूँगी। तो कपड़े भी धुल चुके, उसको भी मैं सुखा देती हूँ। तो जब तक मैं उठकर दिया बाती किया तो उसके बाद तुरंत के तुरंत मैं कपड़े डाल ही देती हूँ, ताकि मैंने गर्म पानी पिया, अंदर का कुछ काम निपटाती हूँ, तब तक जो कपड़े धुल जाते हैं तो सारे कपड़े उसको मैं धूप में सुखा देती हूँ। तो बस इसी तरीके से जो हम छोटी-छोटी बातें काम की डिवाइड करते रहते हैं तो काम फटाफट से जल्दी से हो जाता है और हमें पता भी नहीं चलता है। तो एक के बाद एक ऐसे डिवाइड कर लेती हूँ मैं। सुबह के टाइम बहुत ही भाग दौड़ रहती है काम की। तो बस सारे कपड़े मैंने सुखा दिए हैं। तो ये जो लॉन्ड्री बास्केट है उसको मैं वॉशरूम में ही रखती हूँ क्योंकि स्पेस है तो मैं वहाँ पर ही रखती हूँ। तो आ चुकी हूँ किचन में। तो यहाँ पर जो चावल आए हैं तो वो मैं डिब्बे में भर रही हूँ क्योंकि पूरा जो खलास हो चुका था। तो यहाँ पर एक डिब्बा मैं निकाल दूँगी, बाकी जो स्टोर कर कर रखना है उसको मैं बाद में रख दूँगी। अभी के लिए मैं एक डिब्बा जो है वो मैं भर लेती हूँ और थोड़ा सा भिगो भी दूँगी खाने के लिए। अब आ चुकी हूँ बेडरूम में, तो यहाँ पर टावल पड़े वो भी बाहर सुखाने, तो बाहर सुखा दिया है। तो यहाँ पर सारे ब्लैंकेट्स है उसको भी मैं फोल्ड कर कर रख दूँगी। तो बस इसी तरीके से सुबह के टाइम जो मेरा morningroutine है वो चलता रहता है। तो बाहर थोड़ा सा काम निपटाने के बाद सीधा मैं बेडरूम में आ जाती हूँ। तो आज मुझे जो बेडशीट चेंज करनी है तो कर दूँगी, वरना रोज़ के रोज़ तो मैं बेडशीट चेंज नहीं करती हूँ, तीन चार दिन के बाद ही चेंज करती हूँ। तो यहाँ पर सारे ब्लैंकेट्स है वो भी फोल्ड कर दिए। तो यहाँ पर ये बेडशीट है वो भी मैं निकाल देती हूँ। तो बस इसी तरीके से जो हम छोटी-छोटी बातें जो ध्यान में रख कर जो काम करते हैं, डिवाइड कर कर करते रहते हैं, तो फिर काम का बर्डन ज़्यादा होता नहीं और काम जल्दी से निपट जाता है। तो बस maltitasking कर कर काम करना पड़ता है। तो बस यहाँ पर जो बेड है उसको मैं अच्छे से पोंछ दूंगी, साफ़ कर दूंगी, क्योंकि धूल उड़ती रहती है तो दूर से पता नहीं चलता है, लेकिन उसके ऊपर डस्ट आ ही जाती है। तो बस इसी तरीके से जो हम एक एक काम रोज़ के रोज़ करते रहते हैं तो हमारा घर बिल्कुल भी गंदा नहीं रहता है और काम का बर्डन भी हम पर ज़्यादा नहीं रहता है। एक एक काम जो हम डिवाइड कर लेते हैं कि आज ये किया कल वो किया। तो बस यहाँ पर मैंने जो बेडशीट है वो भी मैंने चेंज कर दी है। तो ये मेरी जो साइड की टेबल है, तो मैंने ड्रेसिंग टेबल पहली बार ख़रीदा था तब उसके साथ आई थी। तो कुछ कुछ चीज़ें जो हमारे दिल के बहुत ही करीब होती है, तो ये बेड तो मैंने चेंज कर लिया, लेकिन मैं चाहती तो साइड टेबल ले सकती थी, लेकिन ये हमारे दिल के बहुत ही करीब है तो हमने इसको नहीं निकाला। तो मैंने इस तरीके से मेरे पास कपड़ा था तो मैंने सोचा कुछ जुगाड़ लगाती हूँ तो इससे मैच हो जाए। तो बस कपड़ा मैंने इसी तरीके से लपेट दिया। तो आप देख सकते हैं एकदम जो मेरे बेड से बिल्कुल मैच हो रहा है। तो यहाँ पर मैंने ऊपर एक रखा है रुमाल, तो लेकिन वो मैच नहीं हो रहा था। तो ये है साड़ी का टुकड़ा, जो पल्लू होता है वो है, तो वो मैंने फोल्ड करके इसके ऊपर रख दिया है। और एक ले लिया आर्टिफिशियल प्लांट, और ये इस तरीके का मिठाई का डब्बा आता है, उसके अंदर मैंने जो सॉक्स है वो लपेट दिया है। तो बहुत ही ऑर्गेनाइजर आप देख सकते बनकर रेडी है। तो इस तरीके से कई सारी जो छोटी-छोटी चीज़ें होती है हम समझते हैं कि बिल्कुल भी काम की नहीं है, तो लेकिन अगर थोड़ा सा अगर हम दिमाग लगाए तो कुछ भी उसमें से नया कर सकते हैं। तो मैंने ये ऑर्गेनाइजर बनकर रेडी कर दिया है। तो उसको मैं रख दूंगी मेरी साइड की जो टेबल है वहाँ पर रख दूंगी, तो बहुत ही वो सुंदर लगेगा दिखने में। तो एकदम सुंदर सा फ्लावर पॉट बनकर रेडी है। तो देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। तो इस तरीके से हम वेस्ट चीज़ें में से बना सकते हैं। तो मेरी साइड की टेबल है वो बहुत ही सुंदर हो गई है। तो बस इसी तरीके से मैंने कपड़ा लपेट दिया है, तो देखने में बहुत ही सुंदर लगती है। तो बस इसी तरीके से हम छोटे-छोटे कुछ जुगाड़ लगा सकते हैं। और आज मुझे करनी है बेडरूम के माड़िए की क्लीनिंग। तो जो डोर है उसकी मुझे क्लीनिंग करनी है। तो ऊपर अच्छे से हाथ जाता नहीं है, तो मैं इसी तरीके से जो ये वाला मोब आता है उससे मैं अच्छे से क्लीनिंग कर लेती हूँ। तो बस कुछ कुछ बातें जो हम दिमाग में जुगाड़ लगाते हैं तो हम बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। तो मैं इसी तरीके से करती हूँ। जब भी मुझे कुछ काम करना होता है, हाथ नहीं पहुँचता, तो ये वाला मोप ही मैं ले लेती हूँ, उससे आसानी से बहुत क्लीनिंग हो जाती है। तो बस इसी तरीके से जो छोटी-छोटी कुछ बातें हमारे में सुधार लेते हैं तो बस ज़्यादा बिल्कुल भी घर गंदा नहीं होता है। और जो साफ़ सुथरा घर होता है तो फिर देखने में भी बहुत सुंदर लगता है, मन को बहुत सुकून मिलता है, शांति मिलती है। घर अच्छा जो क्लीनिंग रहता है घर के अंदर तो बहुत ही पॉजिटिव वाइब्स आती है, पॉजिटिविटी एनर्जी मिलती है। तो बस सारे जो नीचे के मेरे जो डोर्स है वो भी मैंने कपबोर्ड क्लीन कर दिए हैं। तो यहाँ पर आ चुकी हूँ मैं साइड की जो मेरी दीवार है, तो यहाँ पर भी मैं अच्छे से क्लीनिंग कर दूँगी। थोड़ी सी जो पीछे से जो वाइट वाइट जैसी दिख रही थी तो मैं कभी-कभी इस तरीके से महीने में एक बार दीवार जो क्लीन कर देती हूँ तो बहुत अच्छे से साफ़ हो जाती है। तो मैं इसी तरीके से जो पहले से डिसाइड कर लेती हूँ कि मुझे कल क्या काम करना है, बस इसी तरीके से हम जो सोच लेते हैं कि मुझे ये करना है कल, तो फिर आसानी से काम हो जाता है। तो अगले दिन ही मैं सोच लेती हूँ कि कल मुझे क्या करना है, तो फिर समय भी बहुत ही बचता है और काम भी आसानी से हो जाता है। तो सामने की तरफ जो दीवार है वो भी क्लीन अच्छे से हो चुकी है, ये सारे मालिया है वो भी मैंने अच्छे से क्लीन कर दिए। तो ये डोर है नीचे के वो भी मैंने कर दिए साफ। उसके बाद यहाँ पर मैंने ले लिया है झाड़ू, तो पूरे रूम में जो मैं झाड़ू निकाल दूंगी। तो बस इसी तरीके से जो हम काम डिवाइड कर कर करते हैं तो फटाफट से हो जाते हैं। तो इतनी क्लीनिंग की माली है कि उसमें मुझे सिर्फ पंद्रह मिनट ही लगे हैं, तो बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो बस पूरे कमरे में झाड़ू निकाल दिया है। तो ये वाली मेट है वो भी मैंने धुलने के लिए डाल दी है। तो बस पूरे कमरे में मैं लगा दूंगी पोछा। तो बस थोड़ी देर में ही मेरा बेडरूम है जो अच्छे से एकदम क्लीन हो गया, तो पोछा भी लग चुका है। तो बस सारा काम हो चुका है। कमरे में पोछा लगाया वो सूख जाने के बाद यहाँ पर दूसरी मेट है वो भी मैं वॉशरूम के पास रख दूंगी। तो पूरा कमरा जो मेरा आप देख सकते हैं एकदम नीट एंड क्लीन हो चुका है। तो बस इतना करने में मुझे सिर्फ आधा घंटा ही लगा है। तो यहाँ पर पूरा अच्छे से क्लीन हो चुका है। मैं आप लोगों को दिखा रही थी कि ये वाले मोप से अच्छे से क्लीनिंग हो जाती है, तो आपको उसके ऊपर बिल्कुल भी धूल दिखाई नहीं दे रही है। तो वो करने के बाद मैं आ चुकी हूँ यहाँ पर किचन में। तो यहाँ पर सारे बर्तन है वो भी मैं साफ कर देती हूँ। तो सारे घर में झाड़ू पोछा लग गया है। तो बस बारी आती है लास्ट में किचन की, तो वो मैं लास्ट में ही रखती हूँ। पहले मैं घर की ही क्लीनिंग करती हूँ ताकि जब भी कोई घर पर मेहमान अचानक से आ जाता है तो घर एकदम क्लीन रहे। तो बर्तन करने के बाद सिंक मैं डेली धो ही देती हूँ। ऐसा करने से बिल्कुल भी सिंक ज़्यादा गंदी नहीं होती है। तो बस इसी तरीके से छोटी-छोटी आदतें हमारे में सुधार लेते हैं तो बिल्कुल भी घर गंदा नहीं होता है। तो बस घर भी जो हमारा साफ सुथरा रहता है तो मन को शांति मिलती है, सुकून मिलती है। तो बस सारा काम हो चुका है। यहाँ पर किचन है उसको भी मैं क्लीन कर दूंगी। तो आज का वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। आप लोगों को पसंद आया हो तो कुछ भी अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Bye bye.